Big mistakes up to plinth level. Plinth level तक अगर आप घर बनवा रहे हैं तो प्लिंथ लेवल तक आप क्या क्या गलती हो रही है, क्या क्या वहाँ पे आपको ध्यान देना है, ताकि जो आपका घर बन रहा है, जो आपके सपनों का घर बन रहा है, वहाँ पे ये फ्यूचर में लॉन्ग टाइम तक चल सके। ठीक है, अगर आप वो, वो छोटी छोटी गलतियों को नहीं ध्यान देंगे तो उन फ्यूचर में वो काफ़ी ना घर बनते बनते काफ़ी मिस्टेक्स होती रहती है और घर में दीवार में देखा होगा आपने क्रैक्स आने लगते हैं या फिर बिल्डिंग फेलियर होने के चांस ज़्यादा रहते हैं। तो मैं काफ़ी ऑलरेडी वीडियो बना भी चुका हूँ और जो मैंने कॉमनली देखा है साइट पे जाके विजिट करके जो पॉइंट्स मैंने नोट किए हैं तो मैं आपको वहाँ पे आपको विजिट साइट पे बता देता हूँ। सबसे पहले जो प्लिंथ लेवल तक जो ब्रिक वर्क होता है उसमें क्या क्या गलती होती है। सबसे पहले देखना है कि क्वालिटी ऑफ ब्रिक। अगर आप घर खुद बना रहे हैं या फिर किसी कॉन्ट्रैक्टर से बना रहे हैं, किसी ठेकेदार से बना रहे हैं विद मटेरियल या फिर लेबर रेट, तो वहाँ पे आपको देखना है कि क्वालिटी ऑफ ब्रिक अच्छी होनी चाहिए। तो इसका रीज़न बता देता हूँ आपको। अगर आप एक लाल ब्रिक लेंगे या फिर आप सेकंड क्वालिटी ब्रिक लेंगे तो उसमें जो चांसेस रहते हैं कैपिलरी एक्शन, जो आपने देखा होगा जो बरसात के टाइम पे या फिर आपके बाथरूम के टाइम पे कोई नमी बाथरूम के अंदर ज़्यादा नमी आएगी, देखिए जो वाल के अंदर जो नमी आएगी, जो मिट्टी की जो क्वालिटी होगी उसको वाटर एब्जॉर्प्शन वो उसकी ज़्यादा होती है सेकंड क्लास ब्रिक की। फर्स्ट क्लास की ब्रिक की वाटर एब्जॉर्प्शन कम रहती है। मतलब आपकी जो यहाँ से बाई चांस आपकी बाहर से या फिर अंदर से आपका पानी आना शुरू हुआ तो वो कैपिलरी एक्शन से आपका बहुत ज़्यादा फैलना स्टार्ट हो जाएगा, वो आपका पेंट को ख़राब कर देगा एंड आपकी वाल को ख़राब कर देगा एंड इन फ्यूचर वो क्या होगा, जो उसकी जो स्ट्रेंथ है वो घट जाएगी और वाल में क्रैक्स आना स्टार्ट हो जाएंगे, जो जॉइंट्स होते हैं ब्रिक के वो खुलना स्टार्ट हो जाएंगे। जैसे ब्रिक लगी हुई यहाँ पे एक दोनों के ऊपर, तो लोड ऐसे आएगा ट्रांसपोर्ट, जैसे लोड यहाँ पे ज़्यादा गीला, यहाँ पे नमी यहाँ पे आ रही तो यहाँ पर सेटलमेंट होगी, ऊपर से लोड आ रहा है तो वहाँ पे क्रक्स जैसे कि दब जाती क्रस होने के ज़्यादा चांस रहते हैं, तो वो क्रैक्स आने के ज़्यादा चांस रहते हैं। तो इस बेस पे बेस्ट क्वालिटी की ईंट रखी है नंबर वन की, <clears throat> स्ट्रेंथ उससे ज़्यादा रहेगी और आपका पानी के जब एब्जॉर्प्शन है वो भी आपका बहुत कम चांस रहते हैं। तो जैसे कि आपको एब्जॉर्प्शन दिएगी तो उस टाइम पे आप एंड टू एंड आप रिपेयर करवा सकते हो, ठीक है। उसके बाद सेकंड पॉइंट है मोटार रेशियो। <clears throat> आपको ये भी देखना है कि आप खुद से बना रहे हैं या फिर दूसरे से मकान बना रहे हैं, तो देखा होगा आपने जो मोटार के रेशियो होते हैं नाइन इंची के लिए वन रेशियो सिक्स रहता है और चार इंची के लिए वन रेशियो फोर रहता है, ठीक है। तो इसमें मटेरियल कौन सा यूज करना है, तो कोशिश करना चाहिए कि जो रेत का यूज करता है, जैसे कि बालू होता है फाइन सैंड जिसे आप प्लास्टर करते हो, तो कोशिश करना चाहिए अगर आपके पास मटेरियल प्लास्टर वाला बजट आपका कम है, अगर आप रेत मिला रहे हैं तो उसमें अगर एक तीन का तो इसमें एक तीन तीन लीजिए, कम से कम तीन आपको बालू मिलाना है, जो मोटे वाला होता है बजरपुर जिसको बोलते हैं। अगर चार इंची ले तो कुछ कोशिश करना है कि जस्ट रेत इसमें बहुत ही कम डाल लिया आप, ठीक है, दो दो रेशियो इसमें ले लेना, मतलब आधा आधा इसमें रेशियो मिला लेंगे तो वो आपकी स्ट्रेंथ बढ़ जाएगी ब्रिक मेजनरी की जो चुनाई करते हैं आप, ठीक है। <clears throat> उसके बाद आपका सीमेंट भी देखना है कि तीन महीने से ज़्यादा तो नहीं हो गया। अब लॉकडाउन चक्कर में क्या होता है कि सीमेंट पड़ा रहता है, तो उसमें सीमेंट की डेट भी देख लीजिए कि इसमें सब, और डेट कैसे चेक करते हैं वो वीडियो में आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। उसके बाद थर्ड पॉइंट है क्यूरिंग। <clears throat> सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्यूरिंग, तराई। जो तराई होती है, जो ईंटें होती है, ईंट जैसी आपके साइड पे आती है तो वहाँ पे उसको पूरी ईंटों को तराई कर दीजिए। तराई करने से क्या होगा, उसकी नमी आएगी। जैसे ही आप मोटा जैसे ब्रिक वर्क करते जाएंगे तो उस कंडीशन में क्या रहता है कि जो आपकी ब्रिक मेजरनी चलती रहती है, तो अगर आप सूखी ईंट लगाएंगे तो जो भी मोटार होता है उसका जो सीमेंट सलरी होता है, जो सीमेंट होता है वो एब्जॉर्ब कर लेता है और मसाला जो होता है आपका वो सूख जाता है। तो इस बेस पे अगर आप सेकंड डे अगर साइड पे विजिट करके देखेंगे तो वो आप आसानी से ईंट को उठा लेंगे। अगर आप ये ईंटों की नमी अच्छे से होगी, तराई अच्छे से होगी, तो आसानी से नेक्स्ट डे ही आप इसको उठाने की कोशिश करेंगे तो नहीं उठेगा, क्योंकि इसकी जो स्ट्रेंथ होती है, पकड़ ज़्यादा बन जाती है, ठीक है। तो पहले भी तराई ज़रूरी है और चिनाई होने के नेक्स्ट डे भी बाद इसकी तराई बहुत ज़्यादा ज़रूरी रहती है, ताकि जो स्ट्रेंथ है आपका सपनों का जो घर बना रहे हैं उसकी जो स्ट्रेंथ आपको प्रॉपर मिल पाए, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान देना है। <clears throat> उसके बाद है fourth point, level up to plinth. जैसे कि आपको प्लिंथ, जैसे कि आपने देखा है पूरा आपका प्लॉट है, तो उसमें आपने देखा होगा जो जैसे कि रूम्स हैं, आपका टॉयलेट है, या आपकी गेस्ट रूम है, या फिर स्टेयर है, जो भी इसके ब्रिक वर्क कंटिन्यू चल रहे हैं तो वो एक लेवल फिक्स कर लीजिए। जैसे कि आपका रोड लेवल है, रोड लेवल से आपको ये पता है कि मुझे कम से कम दो फीट ऊंचा रखना है प्लिंथ लेवल या फिर प्लिंथ टॉप। तो उसमें से आपको देखा होगा कि नौ इंची का आपको बीम भी रखना है, तो नौ इंची लेस कर देंगे दो फीट में से, तो एक फीट तीन इंची का कम से कम आपको ये टॉप आपका ब्रिक वर्क का रखना है, ठीक है। तो इस तरह से अभी आप एक लेवल पे यहाँ पर ट्रांसफ़र कर दीजिए, यहाँ पर ट्रांसफ़र इसी लेवल को, डेड लेवल को लेवल ट्रांसफ़र करते हुए इसी लेवल को आप ब्रिक वर्क कर दीजिए। अगर कोई हिस्सा आपका डाउन है, जैसे कि आपका स्टेयर केस डाउन है तो वहाँ पे प्लिंथ लेवल यहाँ पे कॉलम है तो ये डाउन है, अगर ये आपको छः इंची ऊपर रखना है तो ये आपको छः इंची ऊपर रखना है तो आपका <clears throat> अप्रोक्स एक फुट या नौ इंची, ठीक है। तो ब्लिंथ ये कॉलम की कास्टिंग भी डाउन करनी पड़ेगी इस बेस पे, तो इस बेस पे आपका ये ब्रिक वर्क इस, इसी लेवल पे आपको कास्टिंग करना होगा, ठीक है। उसके बाद आपका पॉइंट आ जाता है ये पॉइंट, ठीक है, क्लियर हो गया। जो प्लिंथ बीम का जो बेस होता है उसके बेस पे ही आपको ब्रिक वर्क का टॉप ऐसे लेके जाना है। उसके बाद connection of joint of brick work. काफ़ी लोग सबसे मोस्ट इंपोर्टेंट, सबसे ज़्यादा गलती करते हैं जो ब्रिक वर्क छोड़ा जाते हैं। जैसे कि आपने ब्रिक वर्क कंटिन्यू करते हुए चले जा रहे हैं, ठीक है, उसमें आपने यहाँ पे होल छोड़ दिया, कोई यहाँ पे ब्रिक वर्क है तो काफ़ी क्या करते हैं इसमें होल छोड़ देते हैं। होल छोड़ने से क्या हो रहेगा कि ये टीथ आगे पीछे आगे पीछे हो जाते हैं, उसके प्रॉपरली से जॉइंट नहीं बन पाता है। तो इस बेस से कोशिश करनी चाहिए कि आपको इसमें टीथ निकालने चाहिए। टीथ निकालने से ये, ये क्या होगा कि जो आपके कंटिन्यू ब्रिक वर्क करते जाएंगे उसका जो मोटर होता है एक दूसरे के ऊपर प्रॉपर पकड़ बन लेता है, और जो ये आपकी ब्रिक वर्क निकलेगी बाहर और जो भी आप ब्रिक लगाएंगे तो प्रॉपरली से यहाँ मसाला रखने के बाद ईंटा प्रॉपरली से यहाँ पे प्रॉपर जॉइंट बन जाएगा।
मिस्त्री इसमें क्या करता है, कंजूसी करता है ताकि उसमें इसमें टाइम लगता है, ठीक है। तो इसमें टाइम, इस अगर यहाँ पे टाइम लगता है तो यहाँ पे टाइम बच जाएगा, क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी साउल रहता है और सीधा आपको मिला लेगा। तो थोड़ा यहाँ पे भी उन्नीस बीस साउल करना पड़ता है, बिकॉज ये वाल थोड़ी बहुत हल्का सा उन्नीस बीस हो सकते हैं, बट लेकिन आपका प्लास्टर में मार्जिन में आ जाता है, ठीक है। जब भी आप ये टीथ कंटिन्यू छोड़ते हैं तो यहाँ पे भी टीथ छोड़ते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे भी टीथ छोड़ते हैं, मतलब एक आगे पीछे टीथ को छोड़ा जाता है जॉइंट वाल के लिए। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है हैकिंग ऑफ कॉलम। काफ़ी लोग क्या गलती करते हैं, जैसे कि आपको ब्रिक मेजनरी आपको करना है, अगर आपने पहले कॉलम कास्टिंग किया है तो कास्टिंग करने के टाइम पे आपने देखा नेक्स्ट डे आपको कॉलम को फॉर्म वर्क खोलना है, उसमें हैकिंग कर देनी है ताकि जो आपकी प्लास्टर है वो उसकी पकड़ बन जाए। क्योंकि कंक्रीट का जो स्मूथ फेस होता है, कंक्रीट का आपने देखा होगा जो कॉलम का होता है, शटरिंग फॉर्म वर्क आप यूज करते हैं उसका सरफेस होता है स्मूथ होता है, और स्मूथ पे आपने देखा होगा जो पकड़ होती है वो बहुत ही कम होती है, बाद में पपड़ी बन जाती है प्लास्टर की, ठीक है। तो इसी बेस पे आपको प्लास्टर भी इस पे करना है और आपको ब्रिक वर्क भी करना है। तो ब्रिक वर्क का आपने देखा होगा जॉइंट खुल जाता है, तो इस बेस से प्रॉपरली से हैकिंग कर दीजिए, मतलब इसको बोलते हैं आप ढांचा, ढांचा कर दीजिए कॉलम पे। और ढांचा मारने के बाद आपको उस पर सीमेंट सल्ली लगा देना है ताकि जो ब्रिक मेजनरी है प्रॉपरली से जॉइंट उसका बन जाए, ठीक है। उसके बाद जो अच्छा आपका जो सपनों घर होता है उसमें एक और क्वालिटी सब ये जो चीज़ें होती हैं आपको खुद भी चेक करना है, क्योंकि आप अपना घर बना रहे हैं, एक मिस्त्री से बना रहे हैं, मिस्त्री क्या होते हैं वो अपना टाइम देखते हैं बस, या फिर आप ठेकेदार से बना रहे हैं तो वहाँ पे भी आप कंडीशन में देख सकते हो कि मुझे क्वालिटी ब्रिक को चाहिए, तो वहाँ पे आप साइड पे विजिट कर सकते हैं। उसके बाद opening of door, window and size of room. आपको देखना है कि जब भी आप ब्रिक मेजरिंग कर रहे हैं तो रूम का साइज चेक कर लीजिए, कहीं आपका जो रूम है बदगुनिया तो नहीं हुआ है, क्योंकि ये रूम का साइज छोटा बड़ा तो नहीं हो गया। काफ़ी चांसेस ये रहते हैं कि मिस्त्री भी गलती कर देता है, कोई टॉयलेट का साइज छोटा बड़ा कर देता है, कहीं बाथरूम का साइज छोटा बड़ा कर देता है, या फिर एक वाल छोटी या फिर एक वाल बड़ी कर देता है। जब आप उसमें टाइल लगाएंगे, फ्लोरिंग टाइल लगाएंगे, तब उसमें आपको नज़र आएगा कि नहीं मेरा तो बदगुनिया हो रहा है, ठीक है। तो वो आप एक बार चेक कर लीजिए, या फिर जब ब्रिक मेजरिंग करते हैं, ब्रिक मेजरिंग करते हैं तब उसमें आप एक वाल लगा दीजिए, तब ये वाल लगानी है आपको, ये चेक करनी है, तो इसका एक गुने निकाल लीजिए। जैसे कि यहाँ से आपने ये वाल कर दिया, इसका बाहर का फेस हो गया, यहाँ से लेना आपको चार फीट, यहाँ पे लेना तीन फीट, इसको मिलाते हुए आपको इधर या फिर इधर जो भी आएगा उसमें कर देना, ठीक है। अपने यहाँ पे चार फीट ना, ओ सॉरी यहाँ पे पाँच फीट और यहाँ पे तीन फीट, जो भी पॉइंट आएगा उसको पॉइंट मिलाते हुए इसको सीधा कर देना, बस सिंपल, ठीक है। <clears throat> इस तरह से आपको गुनिया बना लेना है। और जहाँ पे डोर आता है, जैसे कि ड्राइंग के अंदर गिवन है तीन फीट, तो आपको इस कंडीशन, अगर आपको डोर दरवाज़ा पहले से ही लगाना है तो वहाँ पे आप दरवाज़ा साथ साथ खड़ा कीजिए, साथ साथ ब्रिक मेजरिंग कीजिए। अगर आपको बाद में लगाना है तो उस कंडीशन में कम से कम आपको आधा इंची या फिर एक इंची का मार्जिन छोड़ दीजिए प्लास्टर के लिए, या फिर डोर विंडो को प्रॉपरली से बाद में एडजस्टमेंट करने में डिफिकल्टीज आती है, मतलब आपको दिक्कत आएगी, तो उस कंडीशन में आपको आधा या फिर एक इंची गैप छोड़ दीजिए ताकि आसानी से दरवाज़ा आपका फिट हो सके या फिर आपको प्लास्टर मार्जिन भी प्रॉपरली से मिल सके। ठीक है, ऐसे आपको विंडो का विंडो का आपको क्या देखना है कि जहाँ पे ड्राइंग के अंदर दिया हुआ गिवन है आपका रूम्स, बेडरूम, किचन, टॉयलेट, जहाँ पे आपका डोर का सर्व साइज गिवन है तो वहाँ पे आप सिल लेवल, जैसे कि आपका फ्लोर लेवल, जैसे आपका फ्लोर लेवल है और टॉप डोर विंडो का जो लेवल रहता है अप्रोक्सीमेट, पहले दरवाजे का देख लीजिए साइज क्या रखना है आपको। जो भी आपका टॉप रहेगा वहाँ पे आपको लेवल ट्रांसफ़र कर लेना है वाल के ऊपर। जैसे आपने ब्रिक मेजर यहाँ पे कर दी है तो यहाँ से सपोज कीजिए एक मीटर का मैंने लगा लिया या फिर आपको तीन फीट आपका मैंने यहाँ पे लेवल लगा लिया है, तो दरवाजे का टॉप हमारा कितना मिल रहा है यहाँ से इस लेवल से दो चार फीट। तो यहाँ से आपको इसी तरह जो दरवाजे का टॉप रहता है वहाँ पे आपको टॉप में ही विंडो कोशिश करनी चाहिए टॉप में लगाइए, ताकि इसका जो बेस्ट डिजाइन रहता है वहाँ से रहता है। अगर आपके तीन फीट है तो तीन फीट या फिर चार फीट है चार फीट इस बेस पर रख दीजिए। और जो भी हाइट आती है ऊपर से लेके आपको नीचे ही आना है, ठीक है, ऊपर से आपको नीचे आना है। तो यहाँ से टॉप, यहाँ से जो भी आपने लेवल लगाया है एक ठिया से कोई भी एक ट्रांसफ़र कर दीजिए, प्लिंथ लेवल का टॉप कर दीजिए, मार्जिन लेकर सब कुछ निकाल के एक बेस कर दीजिए कि यहाँ मुझे लेकर चलना है। तो इसी लेवल से आपको पूरे कमरे के अंदर ट्रांसफ़र कर दीजिए वाटर लेवल से, ठीक है, सीमेंट पेस्ट से लगा के। और इसी लेवल से आपको इसका टॉप रखना है, फिर इसी लेवल से आपको यहाँ पे इसका टॉप रखना है दरवाजे का। क्लियर, इसी तरह आपको टैप टॉप लेवल लेके चलते रहना है, ठीक है, क्लियर हो गया। उसके बाद आपको अगर सबसे पहले कंडीशन क्या रहती है, लेआउट ऑफ ब्रिक वर्क। तो जब भी आप प्लिंथ बीम आपने कास्टिंग कर दिया, जैसे आपने प्लिंथ बीम कास्टिंग कर दी है, तो उसके बाद आपका काम क्या रहता है कि आपका कॉलम का लेआउट रहता है, ठीक है, कॉलम का लेआउट आपने कर दिया है। उसके बाद आपने कॉलम कास्टिंग होने के बाद आपने ब्रिक वर्क कर देना है, जहाँ जहाँ पे रंगत, इसको आप बोला जाता है रंगत, इसको बोला जाता है। या अगर रूम का साइज जैसे इस फेस से इस फेस में रूम का साइज है तो यहाँ पे डिस्टेंस नाप लीजिए, ठीक है, ये डिस्टेंस नाप लीजिए। फिर यहाँ से डिस्टेंस नाप के जैसे कि दस फीट बाई ग्यारह फीट का रूम है तो यहाँ से ग्यारह फीट आपने ले लीजिए, ठीक है। तो दोनों में कवर कर दीजिए, ये नहीं कि यहाँ पे कम हो रहा है तो यहाँ पे ज़्यादा हो रहा है, तो दोनों को उसको एडजस्ट कर लीजिए, प्लास्टर में वो टाइल में कवर हो जाएगा, ठीक है। तो वीडियो काफ़ी लंबी हो रही है तो मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको मैं इसका प्लिंथ बीम का प्लिंथ बीम का कवर कर दूंगा और आपका कॉलम को मैं कवर कर दूंगा, ठीक है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो थी, आपने नेक्स्ट पार्ट जरूर देखना। Thanks for watching this video, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।